कुछ टाइम पहले मुझसे किसी ने पूछा था कमेंट सेक्शन में कि हम coloring book कैसे बना सकते हैं। इस video में बात करने वाली हूँ कि आप coloring book कैसे बना सकते हैं, वो भी यूनिक coloring book. कहीं का आप ये नहीं बोल सकते किसी ने आपको कॉपी किया या आपने किसी को कॉपी किया, ये कोई नहीं बोल सकता। बिल्कुल यूनिक coloring book ईजीली और एफर्टलेसली और एज़ क्विक एज़ पॉसिबल। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम priyanka dubey है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मैं इस चैनल पे बात करती हूँ kdp के बारे में, kdp के सेल्स क्या कैसे कैलकुलेट करते हैं, kdp के सेल्स स्ट्रक्चर क्या होती है, स्ट्रैटेजी क्या होती है, सारी चीज़ों के बारे में मैंने एक्सप्लेन करती हूँ। अगर आपको इन सारी चीज़ों के बारे में ज़्यादा जानना है, आपको अपना kdp business शुरू करना है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और सपोर्ट करिए, क्योंकि जब आप सपोर्ट करते हैं तो मुझे और मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं और अच्छा नॉलेज, अच्छा मेहनत इस इस चैनल पे करूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें बात करने वाली हूँ कि हम यूनिक coloring book कैसे बनाएंगे। तो इसमें मैं दो सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रही हूँ। पहला सॉफ्टवेयर जो है वो है Creative Fabrica. अब आप पूछ रहे होंगे Creative Fabrica क्या होता है। Creative Fabrica एक टूल होता है जहाँ से आप इंटीरियर डाउनलोड करते हैं। लेकिन इसके पहले कि आप Creative Fabrica के बारे में डाउनलोड करना चालू कर दें, मैं दो तीन बातें क्लियर करना चाहूँगी। पहले चीज़ तो ये है कि Creative Fabrica कुछ फ्री चीज़ें भी देता है फ्रीबीज़ के अंदर। तो आप फ्रीबीज़ में जाके ऑल फ्रीबीज़ में जाइए और आपको आ, कुछ फ्री ग्राफिक्स, फ्री Fonts ये सब मिलते हैं। तो अगर आप kdp में न्यू हैं और अगर आपके पास सब्सक्रिप सब्सक्राइब करने के लिए Creative Fabrica के अंदर पैसे नहीं हैं तो आप फ्री चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि आप सब्सक्रिप्शन के लिए जाएं। सब्सक्रिप्शन की बात जहाँ आती है तो ये सारा कुछ प्लस kdp और जितना कुछ आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये सब आपको एक डॉलर में मिल रहा है एक महीने के लिए। तो अगर आप इसको ट्राई करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे एक लिंक है Creative Fabrica का, जिस लिंक को आप क्लिक करेंगे तो आपको एक डॉलर में ये सब कुछ एक महीने के लिए मिलेगा। एक डॉलर मतलब seventy two seventy five rupees Indian rupees में। तो और उसके बाद आपको nineteen dollars rupees nineteen sorry nineteen dollar per month लगता है अगर आप उस लिंक से करेंगे तो। अदरवाइज़ आपको ट्वेंटी नाइन डॉलर्स लगता है अगर आप जो लिंक है उससे नहीं करेंगे तो, अगर आप अलग से जाके करेंगे तो। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप सब्सक्रिप्शन के लिए जाएं, एक महीने ट्राई करके देखें, अगर आपको यूज़फुल लगता है तो आप कंटिन्यू करिए, अदरवाइज़ डिसकंटिन्यू कर दीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है। आप सब्सक्रिप्शन को एंड कभी भी जा कभी भी कर कर सकते हैं। बस आपको my profile के अंदर जाना होगा और आपको अपना My profile इसके अंदर जाना होगा और आपको एक अपना सब्सक्रिप्शन का डैशबोर्ड मिलेगा, वहाँ जाके आप अनसब्सक्राइब कर दीजिए। Creative Fabrica आपसे कोई एडिशनल क्वेश्चन नहीं पूछता है, ये चीज़ हो गई। और दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ये सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ से तो जितना मन चाहे उतना डाउनलोड कर लूँगा और बाद में यूज़ करते <laughs> जाऊँगा। कोई लोग ऐसा भी सोचते हैं और ऐसे लोग मुझे मिले भी हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये लाइसेंस के साथ तो आता है, आप डाउनलोड करेंगे आपको लाइसेंस मिलेगा, आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं कर सकता है। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात जो यहाँ पे है कि जब आपका सब्सक्रिप्शन ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद आप एडिशनल कोई भी नया बुक या नया फिजिकल प्रोडक्ट आप उस इमेज या KDP से नहीं बना सकते हैं, वो अलाउड नहीं है क्योंकि ये इसका रूल है। तो आप ये मत सोचिएगा कि मैं एक ही बार में हज़ार डाउनलोड करके रख लेता हूँ और बाद में मैं बनाता रहूँगा, ऐसा कुछ नहीं हो सकता है। तो जब तक आपका सब्सक्रिप्शन है तभी तक आप जितना मर्जी उतना प्रोडक्ट, फिजिकल प्रोडक्ट बना सकते हैं, उसके बाद सब्सक्रिप्शन एंड होने के बाद नहीं बना सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम। तो अभी मैं बनाना चाहती हूँ सी एनिमल्स coloring book बच्चों के लिए। तो सी एनिमल्स coloring book मैं यहाँ पे टाइप करूँगी। जैसे आप इसको सर्च करेंगे आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। अब आप सोच रहे होंगे इधर से भी डाउनलोड करके मैं कर लूँगा, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि आप सीधे डाउनलोड करके यूज़ नहीं कर सकते हैं, आपको स्लाइट चेंजेस करने ही पड़ते हैं। ये इसका रूल है Creative Fabrica का। तो और मैं यहाँ से डाउनलोड इसलिए भी नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि सी coloring book एक ऐसा बुक है जो जो कि बच्चों को बताता है कि ये कौन सा एनिमल है। अब यहाँ पे तो इसका नाम ही नहीं लिखा है, तो बच्चे कलर कर भी रहे हैं तो क्या कर रहे हैं ये पता ही नहीं है, तो ये हमको चाहिए ही नहीं है ना। हम चाहते हैं कि बच्चों को पता हो कि अगर वो क्रैब को कलर कर रहे हैं तो हाँ भाई ये क्रैब है, वो उसको भी कलर कर पाए। मुझ मैं कुछ इस तरह का बुक बनाना चाहती हूँ, यूनिक बनाना चाहती हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगी, इन सबको मैं उतना नहीं ध्यान दूँगी और मैं ये जो वाला पार्ट है जिसमें कि बस मुझे पेजेस मिले हैं और इसको मैं जैसे चाहे वैसे यूज़ कर सकती हूँ, मैं इसको यहाँ से डाउनलोड कर लूँगी। डाउनलोड करने के बाद ये चीज़ मैंने पहले ही कर लिया है ताकि ज़्यादा टाइम हमारा ख़राब ना हो। ये चीज़, ये पिक्चर्स डाउनलोड करने के बाद मैंने Canva में अपलोड कर दिया है। अगर आप Canva को नहीं जानते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर साइन अप कर लीजिए। Canva एक फ्री टूल है जहाँ पे मैं अपना सारा काम करती हूँ, मैं अपने सारे कवर बनाती हूँ, अपने इंटीरियर बनाती हूँ, तो ये बहुत ही अच्छा टूल है मेरे हिसाब से।
तो अब Canva के अंदर जाने के बाद आपको क्रिएट अ डिज़ाइन करना है और कस्टम साइज़ में जाना है। कस्टम साइज़ तो हमारा स्टैंडर्ड coloring book का साइज़ होता है, वो होता है 8.5 इंटू 11.25। ये 8.6 है, उतना चलता है, उतना मैं उतने ही मैं बनाती हूँ मैं। तो ये हो गया हमारा स्टैंडर्ड साइज़। अब मुझे यहाँ पे अपना पेजेस को अरेंज करना है, बुक बनाना है। तो सबसे पहले मैं बनाऊँगी इसका फ्रंट कवर, मतलब बुक खोलते के साथ पहला पेज क्या आता है। पहला पेज आता है जहाँ पे कि आप नाम लिखते हो कि हाँ ये, ये फलाना बुक इस बच्चे का है, तो वो वाला कवर मैं यहाँ पे बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने पहले ही मैंने बताया जैसा कि मैंने डाउनलोड करके Creative Fabrica से अपलोड कर लिया है पिक्चर्स। तो मैं सीधे सीधे जाऊँगी और यहाँ पे मैं अपना पहला पेज बनाऊँगी जो कि है बच्चों का नाम लिखने वाला पेज। मैं बस आपको एक जल्दी जल्दी बना के दिखा रही हूँ, आप इसको अपने क्रिएटिविटी के हिसाब, हिसाब से जैसे चाहें वैसे आप एडिट करिए, जैसे चाहें आप वैसा बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आपको बस तुरंत और जल्दी बना के दिखा रही हूँ। ये अच्छा लग रहा है मुझे। फिर आप टेक्स्ट में जाइए, हेडिंग के अंदर जाइए और लिखिए दिस बुक बिलोंग्स टू, यहाँ हम, अ, नाम लिखने का ऑप्शन दे रहे हैं। इसको मैं ये करने के बाद आपको एलिमेंट्स में जाना है। एलिमेंट्स में जाने के बाद आपको लाइंस एंड शेप्स में जाना है और वहाँ से आप कोई भी लाइन ले लीजिए जहाँ पे कि नाम का लिखने का उनको स्पेस मिलेगा। इसको मैं डुप्लीकेट कर लूँगी ऐसा कुछ। तो पहला पेज तो मेरा बन गया और मुझे ठीक भी लग रहा है। अब मैं क्या करूँगी कि ऐड न्यू पेज करूँगी यहाँ पे, क्योंकि अब मेरा coloring book जो मेन बुक है वो बनना शुरू हो रहा है। तो अब सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, बॉर्डर चाहिए, ताकि मार्जिन वार्जिन रहे। अगर KDP का मार्जिन होता है 0.125 तो उतना हमको छोड़ के बनाना है, है ना। तो इससे सबसे अच्छा है कि मैं बॉर्डर ही बना लूँ ताकि आगे चल के कोई दिक्कत ही ना हो मुझे। तो बॉर्डर के लिए आप इसी के अंदर रहेंगे लाइंस एंड शेप्स में, और आप कोई सा भी बॉर्डर उठा लीजिए यहाँ से। आपको थिक वाला चाहिए तो थिक उठाइए, थिन चाहिए तो यहाँ अपने चॉइस से उठाइए। मैं यहाँ ऐसे उठा लेती हूँ, ये अच्छा लग रहा है मुझे। इसको एडजस्ट कर लीजिए। एडजस्ट करने के बाद मैंने जो लिया था इमेज, ये ले लिया मैंने इसको। अब इसके अंदर आप जितना चाहें उतना अच्छे से प्लेस कर सकते हैं। अब इसका नाम भी लिखना चाहूँगी मैं, ताकि बच्चों को पता रहे कि वो कलर कर क्या रहे हैं। टेक्स्ट के अंदर जाएंगे, इसका नाम लिखेंगे। अब आप सोच रहे होंगे प्रियंका ये तो ब्लैक है, इसको बच्चे कलर <laughs> कैसे करेंगे, है ना। तो वो भी मैं आपको भी बताती हूँ कि Canva में हम कैसे कर सकते हैं, और वो भी फ्री अकाउंट में। इसको आप पहले सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद आप जाइए इफ़ेक्ट्स के अंदर। इफ़ेक्ट्स के अंदर जाने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है स्प्लाइस का, ये वाला, आप उसको क्लिक करिए और ये जो ग्रे है उसको चेंज करके वाइट कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज, चेंज हो गया और अब बच्चे कलर भी कर सकते हैं इसके नाम को। तो ये कितना अच्छा दिख रहा है, मुझे अच्छा दिख रहा है, I hope आपको भी दिख रहा हो। अब आप इसको फॉन्ट को भी चेंज कर सकते हैं, आप जैसा चाहें वैसे यहाँ पे जाइए और इसको चेंज कर दीजिए। अगर आपको इस टाइप थोड़ा स्टाइलिश रखना है तो स्टाइलिश रखिए, सिंपल रखना है तो सिंपल रखिए, आपके ऊपर है। सिंपली आप इसको फिर से डुप्लीकेट कर लेंगे। आप जाएंगे इधर, तो आपका दूसरा जो आपने इमेज डाउनलोड किया है आप वो वहाँ से उठा सकते हैं और उसको प्लेस कर दीजिए। और अब इसका नाम भी चेंज कर दीजिए, डॉल्फिन। और ऐसे ही आप डुप्लीकेट करते जाइए, इमेज पुट करते जाइए, इसका नाम चेंज करते जाइए और आपको एक बुक भी अच्छा मिलेगा। और इसमें एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि जब बच्चे कलर करते हैं बुक तो क्या होता है कि इसका कलर का स्टेन आ जाता है इस, अ, मतलब पीछे वाले, अ, पेज पे, ये हमारे साथ भी होता है। तो आप क्या करिए कि बुक के बीचों बीच आप एक ब्लैंक पेपर लगा दीजिए। उससे क्या होगा कि जब बच्चे ये वाला कलर करेंगे तो इस पे आएगा, हमारा जो दूसरा डिज़ाइन है उस पे इफ़ेक्ट नहीं आएगा। तो ये एक निंजा टिप है जो मुझे अभी बताना था आपको। मैं ऐसे ही जब मैं डिज़ाइन करती हूँ तो मेरे दिमाग में ये सारी चीज़ें आती हैं, तो इसलिए मैं बोलती हूँ कि वीडियो को एंड तक देखा करिए, ताकि हैक तो मुझे अचानक से ही आते हैं। तो I hope you enjoyed this video. अगर आपको एंजॉय किया आपने, आपको अगर आपको सीखने को मिला तो मुझे सपोर्ट करिए और मैं आपके साथ अपना नॉलेज शेयर करती रहूँगी। तो या that's all for the day. आपको मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें एंड गॉड ब्लेस।